T twenty world cup दो हज़ार चौबीस में सुपर एट का सातवां मुकाबला भारत और बांग्लादेश के बीच बाईस जून शनिवार को भारतीय समय अनुसार रात आठ बजे से Sir Vivian Richard Stadium Antigua में खेला जाएगा। दोस्तों स्वागत है आप सभी का cricket and more dot com में, और आज हम बात करने वाले हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच होने वाले रोमांचक मैच की फैंटेसी टीम के बारे में। Cricketnmore ने आज अपनी फैंटेसी टीम में विकेटकीपर के तौर पर ऋषभ पंत को चुना है। बल्लेबाजी करेंगे रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव और तौहीद हृदय। ऑलराउंडर हैं शाकिब अल हसन, हार्दिक पांड्या और रिशद हुसैन। गेंदबाजी करेंगे जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव और अर्शदीप सिंह। इस मुकाबले में आप जसप्रीत बुमराह को Captain के तौर पर चुन सकते हो। बुमराह इंडियन टीम के नंबर वन गेंदबाज हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में टीम के लिए उन्होंने अब तक चार मैचों में महज बावन रन देकर आठ विकेट चटकाए हैं। बुमराह के खिलाफ रन बनाना किसी भी बल्लेबाज के लिए आसान नहीं है। इसका अंदाजा बुमराह के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस के इकोनॉमी रेट से लगाया जा सकता है, जो कि सिर्फ तीन पॉइंट चार छह का रहा है। ये गन गेंदबाज टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अब तक दो सौ अठासी विकेट अपने नाम कर चुका है। बुमराह बांग्लादेश के बल्लेबाजों पर कहर बरपा कर आपको काफी सारे पॉइंट जिता सकते हैं। ऐसे में उन्हें Captain के तौर पर चुनना एक अच्छा फैसला होगा। उप कप्तान के तौर पर आप विराट कोहली को चुन सकते हो। टूर्नामेंट में विराट का बल्ला अब तक शांत रहा है। उन्होंने चार मैचों में सिर्फ उनतीस रन बनाए हैं, लेकिन किसी को ये नहीं भूलना चाहिए कि किंग कोहली के नाम टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बारह हजार सात सौ चौसठ रन दर्ज हैं। उन्होंने बीस ओवर के फॉर्मेट में नौ सेंचुरी और छियानवे हाफ सेंचुरी ठोकी है। ये भी जान लीजिए कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में विराट ने बांग्लादेश के खिलाफ छियानवे की औसत से एक सौ तिरानवे रन बनाए हैं। उन्हें इस टीम के खिलाफ बैटिंग करना काफी पसंद है। ऐसे में आप उन पर भरोसा जता सकते हो। गौरतलब है कि एंटीगा के मैदान पर बल्लेबाजों के लिए भी अच्छी मदद होगी। आइए अब जान लेते हैं इंडिया बांग्लादेश मैच की Pitch Report कैसी है। ये मुकाबला Sir Vivian Richard Stadium Antigua में खेला जाएगा। यहाँ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में अब तक पैंतीस मैच खेले गए हैं, जिसमें से सत्रह रन चेस करने वाली टीम ने जीते हैं। इस मैदान पर पहली इनिंग का औसत स्कोर एक सौ तेईस रन है, लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में यहां एक अच्छा ट्रैक देखने को मिला है, जिसमें बल्लेबाजों ने रन बनाए हैं। गौरतलब है कि इस मैदान का सर्वाधिक स्कोर एक सौ चौरानवे रन रहा है। बात करें अगर इंडिया और बांग्लादेश के T twenty I head to head record की, तो अब तक इंडिया और बांग्लादेश के बीच तेरह मैच खेले गए हैं, जिसमें से इंडिया ने बारह, वहीं बांग्लादेश ने सिर्फ एक मैच जीता है।
आइए बात करते हैं India vs Bangladesh match की प्रोबेबल Playing eleven के बारे में। इंडियन टीम में आपको रोहित शर्मा, विराट कोहली, ऋषभ पंत, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव और जसप्रीत बुमराह नजर आ सकते हैं। बात करें अगर बांग्लादेश की संभावित टीम की तो टीम में तंजिद हसन, लिटन दास, नजमुल हुसैन शांटो, रिशद हुसैन, तौहिद हृदय, शाकिब अल हसन, महमदुल्लाह रियाद, मेहदी हसन, तस्कीन अहमद, तंजीम हसन शाकिब और मुस्तफिजुर रहमान नजर आ सकते हैं। आपको बता दें कि आप जैसे cricket fans T twenty world cup दो हज़ार चौबीस के सभी मुकाबले भारत में टीवी पर स्टार स्पोर्ट्स पर एंजॉय कर सकते हैं। वहीं O T T platform Disney plus Hotstar app पर भी क्रिकेट फैंस ये मैच देख पाएंगे। चलते चलते आपको बताते हैं कि इस मैच में क्या क्या नए रिकॉर्ड बन सकते हैं। शाकिब अल हसन इस मैच में अगर दो विकेट हासिल कर लेते हैं तो वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में डेढ़ सौ विकेट लेने वाले दूसरे खिलाड़ी बन जाएंगे। फिलहाल टिम साउदी ही ये कारनामा कर पाए हैं। वहीं इंडियन विस्फोटक बैटर सूर्य कुमार यादव सात रन बनाते ही टी ट्वेंटी क्रिकेट में बतौर भारतीय सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में एम एस धोनी को पछाड़कर छठे स्थान पर पहुंच जाएंगे। सूर्य कुमार यादव ने अब तक दो सौ बासठ पारियों में सात हजार चार सौ छब्बीस रन बनाए हैं। वहीं धोनी के नाम तीन सौ बयालीस पारियों में सात हजार चार सौ बत्तीस रन दर्ज हैं। ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहें Cricketnmore के साथ। धन्यवाद।